आपने Shahi paneer खाया होगा, Shahi biryani खाई होगी, शाही मिठाई खाई होगी। क्या आपने कभी Shahi paratha खाया है क्या? जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं एक अनोखा Shahi paratha. तो इधर मैंने मिक्स ड्राई फ्रूट लिया है। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से ले सकते हो। तो ये Shahi paratha है तो इसलिए ये शाही तरीके से बनेगा। तो इसलिए मैंने इसको रिच फ्लेवर डालने के लिए इधर मैंने ड्राई फ्रूट लिया है। इसके अंदर मैंने डेढ़ चम्मच जितना शक्कर डाला है। वैसे आप इसको ना मिक्सी जार में भी कर सकते हो, पर हाथों से उसका टेस्ट ना दुगना हो जाता है। वैसे जब हम खाना गैस पे बनाते हैं, पर वही खाना हम चूल्हे पे गांव में बनाएंगे ना तो उसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो इसलिए इसको मैंने मिक्सी जार में नहीं पीसा, हाथों से मैंने उसको कूटा है। इसके अंदर मैंने रिच फ्लेवर यानी कि शाही तरीके से बनाने के लिए इधर मैंने घर का makkhan लिया है। अगर आपके पास makkhan नहीं है तो आप इसके जगह पे butter भी ला सकते हो, पर पर घर का makkhan घर का makkhan ही होता है। तो इसलिए मैंने ये घर में बनाया हुआ makkhan ही इस्तेमाल किया है, पर सभी के घर पे नहीं होता है तो आप butter भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो हमारी शाही जो पेस्ट है वो रेडी है। तो रोटी का एक लोइया बना लो और हमें रोटी जैसा बेल लेना है गोल गोल। वैसे आप इसको ना कोई भी शेप दे सकते हो। इसको मैं आज ट्रायंगल शेप दे रही हूँ। तो हमारी गोल रोटी तैयार है और शाही पेस्ट तो हमारी पहले से ही तैयार है। तो थोड़ा सा उसका पोर्शन ले लो। तो शाही वाला जो पेस्ट है हमारी गोल रोटी में फैला देना है। वैसे घर पे ना कभी-कभी बच्चे ना ड्राई फ्रूट नहीं खाते हैं, रोटी भी नहीं खाते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा आइडिया है कि इसको इस तरह से ड्राई फ्रूट और रोटी खिलाने का। तो इसी तरह से मैंने ट्रायंगल का शेप बनाया है उसको और इसको बेला है रोटी जैसे ही। तो ये जो टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया था, इस kind of dessert you know. वैसे इसका नाम मैंने Shahi paratha इसलिए रखा है क्योंकि इसके अंदर मैंने ड्राई फ्रूट डाला है, makkhan डाला है, इसलिए मैंने इसका नाम शाही रखा है because इसको शाही तरीके से मैंने बनाया है। इसको ना मैंने गरम तवे पर दोनों बाजू सेका है, पर मैंने सेका भी मैंने makkhan लगा गई है, तो हो गया ना Shahi paratha. वैसे makkhan नहीं रहता है तो आप butter लगा दो, वैसे इसका टेस्ट makkhan में बढ़िया आएगा। आप चाहे तो इसको घी से भी सेक सकते हो, अगर आपको butter का इस्तेमाल नहीं करना है तो, तो घी तो सबके घर पे होता ही है। तो बस हमारा जो paratha है वो तैयार है। इसको ज़्यादा बनने में टाइम नहीं लगा है। वैसे अभी ख़त्म नहीं हुआ है, हमारा Shahi paratha है, हम शाही तरीके से ही उसकी गार्निश करेंगे। तो ये जो पेस्ट हमने बनाया था शाही वाला, बस वही ऊपर लगा देना है। थोड़ा सा, थो-, थोड़ा सा मैंने makkhan डाला है और शाही फ्लेवर डालने के लिए मैंने ऊपर से और ड्राई फ्रूट डाला है। वैसे इसका टेस्ट किसी मिठाई से कम नहीं था। आप इसको बिना गार्निश किए भी खा सकते हो क्योंकि it's kind of dessert. हमने इसमें शक्कर डाला है तो ये paratha ना किसी चीनी पराठे से कम नहीं था, बहुत ही सॉफ्ट था, अंदर के लेयर्स भी बहुत अच्छे बने थे। ऐसे नए नए वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.